नेपाली खेलकूत का लागी बरसा 2009 से मद्धिम रहे। फुटबल ले खासे केही दिये नौ। बरो अखेल नपाल फुटबल संका पदाधिकारेले बिवाद में बरसा बिताए। देश फित्रा करियर नो देखेरा एक पचे अरको खेलाडी बिदेशी न पुगे। 2009 से फुटबल खेलाडी पलाएन को बरसा बनिय। शुरू में खराब प्रदेशन का कारण आलोचित क्रिकेट ले फने बरसा को अंते तीरा समर्थकलाई अपार खुसी दिय। अभूत पुर्ब नतिजा का कारण एक दिवसिये मान्यता मात्र जोगिये न नेपाल विश्चो कप छनोड कलागी छानिय। युबा बक्सिंग खिलाडीले अईतियांसिक प्रदेशन गरी। अथलेटिक्स रा पारा तेकंदो माँ पनी नेपाल विश्चो कप प्रदेशन गरी। प्रत्योगिता कर्म कांडमा सिमित्व है। नसकने निसकर्समा खिलाडीले बिदेश श्यात्रा तय करेका हुन। तिसको असर अहिले जारी सई दिसमारक ए रिविजन लिग माँ देख्येकोसा। उम्दा खिलाडी बिदेश गयेकाले लिगको स्तर खस कियेकोसा। एनफाले लिगमा प्रायोजक जुटाउन सकेना रास्टे टोलीको प्रदसन पनी निरासाजनक रह्यो। एशिया कप छनोटमा नेपालले इंडोनेशिया कुवेत्र जोडन संग लज्चास्वत हार्ब्य होर्यो। रास्टे टोलीका प्रशिचक अब्दुला अल्मुताईरी बिवाद का कारन निलंबनमा परे दोई मैत्रेपुर्णा खेल भने नेपाले जित्यो। बर्सको अंत्यतिर इटलीका विंसेंजो अलबोटोले प्रशिचको जिम्मेवारी समाले बुटान रा लावस संग को प्रदारमंत्री त्रिदेविशिय कप जिते को नेपाल इतिहासमा पहिलो पटक बुटान संगा बरा बलीमा रोकियो। महिला रास्ट्रिय फुटबल तोलीले अलम्पिक चनोटमा दोई खेलमा हार बे होर्यो। नेपाली क्रिकेट मा बढशा भरीने चर्चामा रहो। नेपाल क्रिकेट संग क्यानले पहिलो पटक गरेको नेपाल टिट्वियनटी लिग फिकसिंग का कारण बिवातित बनेो। म्याननले लिग आयुजना को जिमा भारतीय कमपणी राई तीय को थी। नेपाली क्रिकेट माँ पहिलो पटक फिक्सिंग को दाग लागे को हो। तेती मात्र होई ना लीक खेले का कती पए खेलाडी ले अज्ज़य सम्झोता अनुसार को रकम पाये का स्वेनन भारतीय कमपनी ले क्यानलाई दिनू पढ़ने पईसा नदी फागियो। टार खेलाडी संदीप लामीशाने ना वालीक बलतकार को अवयोग माँ जेल माँ पुगे करिब तीन महिना पसी धरोटी माँ छुटे का संदीप लाई कैनले रास्टे टोली माँ राख्यो। पांस मुईना पसी मैदान मा दिखिये का उनले उत्कुष्ट प्रतसन करे। यहाएएए लाई आगे रेसे लात तीन मेत थाक उनला प्रत प्रतावरी का माँ प्रतावित्वत कि अनलाएएएए लाईडी नीचाइड नेचाए लाईड हुग गर्ड़ाएएएब फ्रतावेट दीखिएएएएएएए लाईवा लाईडी माँ धूने और प्री अंतरकत निपाल ले सागुन पहिलो साथा पछी खेले का बारा मद्दे एक घारा खेल जितियो। वीद पाउडेल को कप्तानी स्मरनी रहयो। युवा खिलारी ले समर्थक को मन जिते। चमत कारीक नतीजावा प्रशिशक मुंठी देसाई को भुनिका महत पूर्ण रहयो। उनली प्रोलीलाई एक जूट बनाऊदा निपाल ले धराप मा पहरेको एक तिविश्य मानेता मात्र जोगाएना 200 कप को ग्लोबल चनोट मा स्थान बनायो। बोक्सिंग मा युवा महिला खिलाडी ले तारिफ योग्य प्रदसन करे। 22 बर्श मुनिको एश्याली चैंपिनसिप मा सुसमा अता मांगले एती हांसिक रोजत पदक जितिन। एसे गरी 200 महिला बक्सिंग चैंपिनसिप मा अंजना तेली ले 25 जिदे क्वाटर फाइनल मा पुग्मे पहिलो नेपाली खिलाडी बनिन। पाराते कंदो तर्फ युवा खिलाडी सिर्जना घिसिंग ले 200 पाराते कंदो घ्राप पीको जिटेन स्पर्दामा बिस्टो नमर एक खिलाडी ले खुराइर नेपालाई एती हांसिक सोर्न पतक दिलाइन। युवा गल्फर सुबास तामांग रसाद भाव आचारे ले बंगलादेस एमेचोर चैंपिन सीप मा टीम तर्फ सोर्न पतक जिते। एतलेटिक्स मा पनी नेपाल ले एतिहांसिक सफलता प्राप्त कर्यों, दस किलोमेटर एशन क्रोस कंट्री मा नेपाल ले आच पतक प्राप्त कर्यों, दिपक अधिकारी एश्याली स्तर्मा सोर्न जितने, पहिलो नेपाली एतलेटिक्स खिलाडी बने, उनले द्वी सोर्न रस्राफ्टलाइ तिलाइ